आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel D G for Tech पे। अगर आप नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन दबाएं, ऑल नोटिफिकेशन आइकन जरूर से क्लिक करें। पुराने कस्टमर्स को प्लीज़ रिक्वेस्ट है एक बार फिर से चेक कर लें ऑल बेल आइकन आपने प्रेस किया है कि नहीं। मैं आपके लिए लेके आया हूं M I U I port based ROM का रिव्यू। इस वीडियो को पूरा देखें स्टार्ट से लेके एंड तक बिना किसी स्किप और फॉरवर्ड के। इस वीडियो पे मैं जो आई बटन दूंगा उसे और वीडियो पे दिए जाने वाले डिस्क्रिप्शन को जरूर से चेक कर लीजिएगा। मुझे सोशल प्लेटफॉर्म पे फॉलो करें, जिसके लिए आपको मेरे चैनल के अबाउट पे सारे लिंक्स मिल जाएंगे और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे भी मिल जाएगा। मेरे तीन ऑल्टरनेटिव यूट्यूब चैनल को भी कृपया करके सब्सक्राइब करें, बेल बटन दबाएं, नोटिफिकेशन आइकन क्लिक करें, उसके लिंक आपको मेरे चैनल के चैनल सेगमेंट में मिल जाएंगे। अब हम आते हैं अपने इस पोर्ट रोम पे। सबसे पहली बात, हमारा डिवाइस Redmi Note four है, तीन जी बी वेरिएंट और टू पॉइंट ज़ीरो गीगाहर्ट्ज़ का स्नैपड्रैगन सिक्स ट्वेंटी फाइव processor है। Android ten बेस्ड यहाँ पर आपको रोम दिख रहा है। सिक्योरिटी पैच छठवें महीने दो हज़ार बाईस का है और M I U I version है ट्वेल्व डॉट ज़ीरो डॉट सिक्स और ये जो हमारा है three point eighteen underground kernel use किया गया है। आप स्टोरेज टेक्नोलॉजी देख सकते हैं। बैक करके अगर मैं दिखाऊं तो storage six point seven seven G B three G B variant पे भी यूज़ होगा और फोर जी बी वेरिएंट पे आपको seven point eight G B तक का सिस्टम यूजेस दिखेगा। इससे बात करते हैं, ये बेसिक you I interface आपने देख लिया है। अब मैं आपको ले चलता हूँ होम स्क्रीन पे। ये इसका होम स्क्रीन है और इस पे मी पोर्ट ऐप को मतलब एम आई रोम को पोर्ट किया गया है, बट काफ़ी मैंने नोटिस किया है कि गूगल ऐप को इंटीग्रेट कर दिया गया है एम आई ऐप को रिमूव करके। तो ये चीज़ मुझे अच्छा नहीं लगता है। मुझे एम आई के एड वाले ऐप या चाइनीज़ ऐप वो सब पसंद नहीं है, बट जो इंडियन मार्केट में जो ग्लोबली जो रिलीज़ किए जाते हैं एम आई के ऐप वो मुझे काफ़ी पसंद है एज़ कंपेयर गूगल। आते हैं अब हम अपने वीडियोस पे आगे बढ़ते हैं। सबसे पहली बात यहाँ पर मैं आपको दिखा दूं, देख सकते हैं आप डायलर आपको गूगल का मिल गया तो कॉल रिकॉर्डिंग भूल जाइए। यहाँ पर एम आई डायलर मिलता तो काफ़ी अच्छा होता। उसी तरीके से गूगल का मैसेज मिला है वो भी मुझे पसंद नहीं है। प्ले स्टोर आपको सर्टिफाइड मिल जाएगा। मी वीडियो ऐप अच्छा है, काम कर रहा है। एम आई का फाइल मैनेजर दिया गया है, ये भी अच्छी बात है। गैलरी जो है वो भी एम आई का है, कैलेंडर एम आई का है, कैलकुलेटर एम आई का है, कैमरा भी अपग्रेडेड है, फोर के इनेबल करके दिया गया है और अच्छे से काम कर रहा है। साथ में बात करते हैं गूगल कैमरा की, आ, मतलब क्रोम ब्राउज़र की, वो भी अच्छे से काम कर रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो क्लॉक है वो एम आई का है, कॉन्टैक्ट आपको गूगल का दे दिया गया है, वो मुझे पसंद नहीं है। पल्स म्यूजिक यानी कि जो म्यूजिक प्लेयर है ये ए ओ एस पी का उठा के दिया गया है। स्कैनर और स्क्रीन रिकॉर्डर, वेदर ये सब एम आई का है। थीम स्टोर जो है वो ग्लोबल है। सिक्योरिटी ऐप भी एम आई का अच्छे से काम कर रहा है। तो ये तो मैंने ऐप बता दिया। अब आपको प्ले स्टोर सर्टिफाइड है, गूगल पे कॉल रिकॉर्डिंग नहीं मिलने वाला है और पोर्ट ऐप तो आपको यूज़ करना नहीं है क्योंकि पोर्ट ऐप ऑलरेडी इसमें दिया गया है। गूगल कैमरा भी आप यूज़ कर सकते हैं, बाकी बाय डिफ़ॉल्ट फोर के इसमें इनेबल करके दिया गया है।
थोड़ा सा हल्का सा जब आप फोर के एक्सेस करेंगे या जल्दी जल्दी फोटो क्लिक करने की कोशिश करेंगे तो हल्का हाफ अ सेकेंड आपको डिले देखने को मिल सकता है, है ना। इसलिए अगर आप गूगल कैमरा यूज़ करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। सेटिंग्स में चलते हैं तो सेटिंग्स में ज़्यादा कुछ बताने लायक होता नहीं है। मी पोर्ट ऐप के सेटिंग्स आप सब के सब जानते हैं। दो मेजर मैं आपको बग अनवील कर देता हूँ, वो है फिजिकल नेविगेशन बटन लाइट कभी भी काम नहीं करता है मी पोर्ट ऐप में। स्पेशल फीचर्स के अंदर आपको सेकंड स्पेस वाला जो फीचर है ये भी काम नहीं करेगा, ऑन हो जाएगा, ऑफ करते ही फ़ोन रिस्टार्ट हो जाएगा। तो ये कॉमन बग है, ऐसा नहीं कि आप M I U I twelve port देखें, इलेवन पोर्ट देखें, थर्टीन देखें, कोई भी M I U I version देखें या कोई भी एंड्रॉयड वर्जन देखें, Android nine, ten, eleven, twelve कुछ भी, सब में ये कॉमन बग है। आगे चलते हैं, यहाँ पर आपको कुछ बताने लायक नहीं है, कास्ट वर्किंग है, लॉक स्क्रीन वगैरह में भी कुछ बताने लायक नहीं है, और वॉलपेपर थीम्स जो है ये ग्लोबल वाला दिया गया है तो थोड़ा लिमिटेड कलेक्शन ही है। प्रॉपर चाइनीज़ वाले पे सबसे ज़्यादा कलेक्शन आपको wallpaper theme, super wallpaper, live wallpaper, dynamic wallpaper, इस टाइप का एडवांस फीचर्स आपको चाइनीज़ के लिए रखा जाता है। पासवर्ड एंड सिक्योरिटी की बात करें तो फ़ोन का रोम not encrypted है, तो पर्सनल डेटा डिलीट होने का आपका रिस्क खत्म हो जाता है। जब आप इसे ऑरेंज फॉक्स रिकवरी से फ्लैश करेंगे इस रोम को तो बिना किसी टेंशन के आप फ्लैश कर सकते हैं। सिक्योरिटी सिस्टम की बात करें तो फिंगरप्रिंट, फेस पासवर्ड ये सब अच्छे से काम करता हुआ आपको मिल जाएगा बिना किसी प्रॉब्लम के। प्राइवेसी प्रोटेक्शन एम आई की तरफ से आता है। बैटरी की बात करें तो बैटरी अगर मैं आपको दिखाऊं तो बैटरी बैकअप अच्छा है इस रोम में, नो डाउट कोई बड़ा प्रॉब्लम नहीं है, आप देख सकते हैं। और अगर आपको बैटरी बैकअप कम मिल रहा है तो आपके यूजेस पैटर्न, आपके बैटरी के हेल्थ के कंडीशन, डिवाइस का जो कंडीशन है उन सब के हिसाब से भी ये चीज़ डिपेंड कर सकता है। बट मेरे केस में बैटरी बैकअप अच्छा है। आगे बढ़ते हैं ऐप्स एडिशनल सेटिंग्स पे, यहाँ पर डिजिटल वेलबींग काम करता हुआ आपको मिल जाएगा और एम आई के जितने जो ऐप्स होते हैं वो अच्छे से काम कर रहे हैं, ऐसा कोई बड़ा बिग डील इशू नहीं है। अब बात करते हैं यहाँ पर हम अपना डेवलपर ऑप्शन भी इनेबल कर लेते हैं क्योंकि मैंने डेवलपर ऑप्शन इनेबल नहीं किया है। तो अब आप देखिए यहाँ पर हमारा कहाँ गया M I U I version, ये रहा, हमने है ना डेवलपर ऑप्शन इनेबल कर लिया है। अब आपको यहाँ पर आना है एडिशनल पे, आपको डेवलपर ऑप्शन मिल जाएगा। तो आप यहाँ से अपने हिसाब से, ज़रूरत के हिसाब से ऑन ऑफ जो भी आपको मेनू करना है कर लीजिएगा। अब बात करते हैं इस रोम के एक फुल रिव्यू की। फुल रिव्यू यानी कि ऐप ओपनिंग फास्ट है, डिले वगैरह नहीं है, रिबूट टाइम ठीक है, इंस्टॉलेशन टाइम ठीक है। फ़ोन जब आप फ्लैश करेंगे इस रोम को तो अच्छा है, कम समय में फ्लैश हो जाएगा। रिबूट टाइम भी अच्छा है, ऐसा नहीं कि एक एक मिनट लगा रहा है मोबाइल रिबूट होने पे। और ऐप ओपनिंग, ऐप क्लोजिंग भी ठीक है, बैटरी बैकअप भी ठीक है, ऐसा कोई मेजर बग नहीं है। बस मुझे शिकायत बस यही है कि मुझे एम आई के ऐप्स चाहिए थे जो इसमें गूगल के दे दिए गए हैं। कर्नल थ्री पॉइंट एटीन यूज़ कर दिया गया है और android ten बेस्ड ये रोम है। तो आप अगर अंडरग्राउंड कर्नल है, android ten बेस्ड है तो आराम से गेमिंग कीजिए। गेमिंग के लिए अंडरग्राउंड कर्नल और android ten है मी के कॉम्बिनेशन के साथ, मतलब मी पोर्ट ऐप या मी रोम के साथ अच्छे से परफॉर्मेंस आपको दे देगा। चाहे आप किसी भी टाइप का जो भी आपका पसंद वाला गेम होगा आप खेलते होंगे उसे आप एक्सेस कर सकते हैं। तो गेमिंग वाले में भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। पोर्ट ऐप वगैरह भी, कैमरा ऐप भी मैंने बता दिया है, प्ले स्टोर सर्टिफाइड से। और इसी तरीके की इंटरेस्टिंग वीडियोस और न्यूज़ टेक्नोलॉजी जानकारी के लिए मेरे चैनल पे कंटिन्यू रहे हैं। आपको बहुत अच्छे अच्छे वीडियो फ्यूचर पे मिलने वाले हैं। Thank you, have a nice day.